वेलकम टुश्टड़ी फोर नौकरी, आएम रंजन कुमार खालिंदी, ये जेनरल अप्टिटूट की क्लास चल रही है, चाहे आप किसी भी कंपेटिटिव एक्जाम्स की तैयारी कर रहे हो, ये सारे एक्जाम्स के लिए यूसफुल है, इस क्लास में हम ना केवल कॉंसेट स आते हैं, और कितने असानी से हम उन्हें solve कर सकते हैं, आज हम लोग previous year के questions कुछ देखेंगे, और इन types के तुरू solve करेंगे, इस ग्रूप का लिंक आपको नीचे description box पर मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप से join कर सकते हैं, यहाँ पर आपको notes और PDF अविलेवल हो जाएंगे, तो शुरू करते हैं, पहला question क्या है, find the average of first 10 multiples of 8, प्रतर्म 10, 8, 10, 8, भुनजों का अउसत क्या होगा, ठीक है, 10 multiples of 8 का हमें क्या निकालना है, average निकालना है, तो 10 multiples of 8 कहने का क्या मतलब हो गया, 8 into 1, 8 into 2, 8 into 3, up to 8 into 10 तक, ठीक है, that is equal to कितना हो जाएंगे, यह होगा, 8, 8 into 2 equal to 16, 8 into 3 equal to 24, up to 80, ठीक है, तो हमें एक sequence में number मिल गया, 8, 16, 24, like up to 80 तक, ठीक है, तो अब क्या करना है, हमने क्या सिखा था, कैसा average को निकालना है, average निकालने के लिए first number, और last number का हमें क्या करना है, average ले ले लेना है, तो 8 plus 80 divided by 2, equal to क्या हो जाएगा, equal to होगी हमारा 88 by 2, that is equal to 44, तो यहां से हमारा average कित तो 44 हमारे क्या हो जाएगा, answer हो जाएगा, next देखते है, next क्या है, find the average of all even numbers between 20 and 50, क्या कह रहा है, 20 और 50 के बीच के सम संख्याओं का अवसत, find करने को बोला, किसके किसके बीच का, 20 से लेके 50 तक के सम संख्याओं का अवसत, तो 20 से 50 के बीच क्या हो जाएगा, एक तो 20 होग का, ऐसे करते करते हैं, कितना तक, 50 तक के हमको चाहिए, ठीक है, तो इसके बीच का average चाहिए, इसमें भी करेंगे, first number और last number का average निकाल लेंगे, 20 plus 50 divided by 2, that is equal to हो जाएगा, 70 by 2, equal to 35, तो यहां से हमारे क्या answer आगया, 35 हमारा answer आगया, next देखते है, अगला question है, find the average of all numbers between 6 and 34, which are divisible by 5, क्या कह रहा है कि 5 से भीवाजित होने वाली 6 से 34 के बीच की संख्याओं का अवसत find करने को बोला है, कितने से कितने, 6 से 34 के बीच में, 6 से 34 के बीच में, ऐसे कितनी संख्या है, जो 5 से divisible हो, ठीक है, तो सबसे पहले हमें तो यह find करना पड़ेगा, तो इसके बीच ठीक है, यह संख्या जो है, वो 5 से divisible है, means 5 से पूरी तरह विवाजित हो सकती है, तो पहला संख्या हमें क्या मिला, पहला 10 मिला, लार्स संख्या क्या मिला, 30 मिला, तो इसका एवरेज निकाल देते है, 10 प्लस 30, divided by 2, equal to क्या हो जाएगा, equal to हो गया, 40 बटा 2, so equal to आगया 20, आप भी मेरे साथ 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 इन question को solve करें, ताकि आप भी असानी से इसे solve कर पाए, तो यहां से हमारा option क्या आगया, option A जो है, हमारा right answer हो जाएगा, next देखते हैं, next question क्या है, the average of 7 consecutive number is 20, the largest of this number is, क्या कहरा है, 7 क्रामागत संख्याओं का आउसत 20 है, बड़ी संख्या कौन सी ठीक है, तो इस तरह के questions हमने देख रखे है, typewise हमने सिखा है, पहले के class में, अभी तक आप में से किसी ने solve भी कर दिया होगा, इस question को, तो क्या है, इसमें क्या बोला है, 7 क्रामागत संख्याओं का आउसत 20 है, तो मैंने क्या कहा था, आउसत क्या होता है, किसी भी संख्या का बीच वाला जो value होता है, वही आउसत होता है, ठीक है, तो 20 है, हमें कितना चाहिए, 7 value चाहिए, 7 क्रामागत चाहिए, 7 सृज में लगाना है, तो 20 से इधर 3 आएगा, और 20 के इधर 3 संख्या आएगी, ठीक है, तो 20 के इधर संख्या क्या आ गई? एक आ गई है हमारी 21 22 और 23 ठीक है? उसी तरह 20 से पहले क्या आएगा? 19, 18 और 17 यह आएंगी यह हमारा हो गया 7 क्रामागत संख्या और यह क्या है? यह उसका आभरेज दिया हुआ हमें से आभरेज क्या होता है? बिचवला ही नंबर होता है तो हमें क्या बोला? बड़ी संख्या कोन सी? बड़ी संख्या कोन सी? बड़ी संख्या हो गई 23 बड़ी संख्या हो गई तो 23 हमारा क्या हो जाएगा? 23 हमारा आंसर हो जाएगा ठीक है? तो इसी तरह जल्दी से ही solve करना है question को क्योंकि exams में हमारे पास बहुत ही कम समय होती है और question बहुत जादा होता है ठीक है next देखते है the average of 5 consecutive odd number is 61 what is the difference between the highest and the lowest number ठीक है कहा क्या रहा है कि 5 प्रामगत बिसम संख्याओं का औसथ except है 61 दिया हुआ है बिसम संख्याओं का बड़ी संख्या और छोटी संख्या का अंतर निकालने को का है तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे सबसे पहले तो बड़ी संख्या और छोटी संख्या find कर लेंगे ठीक है बिसम संख्या कहने का क्या मतलब हो गया अब क्या करना है पांच consecutive बोला है तो पांच क्रामागत संख्या बोला है तो इधर दो होंगे और इसके इधर दो होंगे संख्या होगय फ्रक्राँ के बाद क्यों सा अब कौन सा पिसम संख्या आता है 63 उसी तरह 61 से पहले क्या जाएगा 59 और 57 अब्वें क्या बोला है इन दोनों के बीचका अंतरble संख्या निकानने को बोलाई difference निकालने को बोला है तो difference equal to क्या हो जाएगा 65 minus 50 से बन तोनों के बीच का अंतर निकाल देंगे तो दोनों को घटा देने पर आ जाता है 8, तो हमारा answer क्या आ गया option C, 8 जो है हमारा answer आ जाएगा ठीक है, आगे देखते है next क्या है the average of 5 number is 27, if one number is excluded, the average becomes 25, the excluded number is, क्या कहा कि 5 संख्याओं का आउसत 27 27 से, अगर एक संख्या हटा दिया जाए, ठीक है, एक संख्या हटा दिया जाए, तो आउसत 25 हो जाता है हटाया हुआ संख्या क्या है, तो इस तरह के टाइप्स भी हमने पढ़ रखे हैं, क्या दिया हुआ सबसे पहले तो दिया हँआ कि 5 संख्या यानि कि 5 number जो दिये हुए है उसका आउसत कितना दिया हुआ 27 दिया हुआ, ठीक है, तो कितना हो जाएगा ये, ये आ जाएगा क्या आ जाएगा ये, 5 इंतुग 7 7 ठीक है 5 x 27 कर लेंगे that is equal to kتना हो गया 135 हो गया next क्या है next क्या लिखा हुआ बोल क्या रहा है if one number is excluded अगर एक संख्या हटा दिया जाए एक संख्या हटा दिया जाए कितना संख्या था पांच संख्या था पांच संख्या में क्या क्या एक संख्या हटा दिया, तो कितना संख्या बचा, चार संख्या बचा, ठीक है, चार संख्या बचा, चार संख्या बचा, तो इसमें क्या हो रहा है, एक संख्या को हटाने पर, average becomes 25, आवसत क्या हो जा रहा है, आवसत 25 हो जा रहा है, तो 27 नहों के कितना हो जा रहा है, 25 हो जा आएगा equal to हो गया 100 ठीक है 100 अब क्या अब इन दोनों के बीच को हमें क्या करना है गाप करलेना है तो gap निकाल देते हैं इन दोनों को माइनस कर देते हैं तो minus करेंगे तो क्या आजाएगा Look what creatures 100 गया थो chatety वाइफ तो 35 हमारा क्या आजाएगा? अंसर आजाएगा. 35 option B जो है हमारा अंसर निकल क्या आजाएगा. ठीक है? Next देखते हैं. Next क्या है? Next लिखा हुआ, A grocer has a sale of Rs. 6435, Rs. 6927, Rs. 6855, Rs. 7230, and Rs. 6562 for 5 consecutive months. How much sale must he have in the 6th month so that he gets an average sale of Rs. 6500? कह रहा है कि एक किराना, एक दुकांदार जो होता है, वो क्या कर रहा है? 5 क्राम अगत महिनों में. Rs. 6435, Rs. 6927, Rs. 6855, Rs. 7230, और Rs. 6562 का समान बेचता है. अगले महिने, मतलब अगले महिना 5 क्राम अगत का तो होगी? आगले महिना मतलब 6 महिना में, वो कितना रुपए का समान बेचता है, कि आउसत जो है, वो आए Rs. 6500 उसका आउसत निकल कर आ जाए. ठीक है? तो कोस्चन देखके घबराना नहीं है, कोस्चन काफी बड़ा तो दिख रहा है, बट हमने टाइप्स के थूरू इसे असानी तरीका से सीखा हुआ है, तो कैसे इसे सॉल्ब करना है? इसे सॉल्ब करने के लिए क्लिए क्या करेंगे? सबसे पहले तो कितना मन्त है? एक हो गया 1st month, 2nd month, 3rd month, 4th month, 5th, और 6th तक चलना है. ठीक है? 6,500, 6,500, 6,500, 6,500, 6,500, और 6,500, अबरेज आना चाहिए, ठीक है? तो पहला मन्त में कितने रूपीज का वो बेचा समान? वो पहला मन्त में कितना? 64,35 रूपीज का समान बेचा. दूसरे महने में 6,6,9,2,7, 3rd महने में 6,8,55, और 4th महने में 7,2,3,0, 5th महने में 6,5,6,2, और 6th month का हमें क्या करना है? पता करना है. ठीक है? तो इतना उसने सेल किया इस month में. अब इसके बाद हम लोग क्या करते थे? इसके बाद क्या करते थे? सबको आपस में घटा देते थे. तो इसे घटाने के बाद क्या आ जा रहा है? इसे घटाने के बाद आ जा रहा है. ठीक है? इसे आपस में घटा देंगे. तो इसे आपस में घटाने के बाद क्या आ जाएगा? ये आ जाएगा. माइनस 4,2,7. ठीक है, minus 4 to 7 आ जाएगा, ये बड़ा संक्या है, ये छोटा संक्या है, इसलिए minus का sign आएगा, यहाँ पर भी इसे भी घटा देंगे, तो ये घटाने पर कितना जा रहा है, ये घटाने पर आ जाएगा, 5, 5, 3, ये भी minus में, ठीक है, उसी तरह इसे भी घटा देंगे, इसे भ खटके कितना आ गया, इतना सा आ गया, ठीक है, ये भी minus में आएगा, अब क्या है, अब क्या करेंगे, इसे आपस में घटा देंगे, तो इसे आपस में घटा देते है, इसे आपस में घटाने से क्या हो जा रहा है, इसे घटाने पर आ जा रहा है, ये, ये भी minus 62 ही आएगा ठीक है, minus 62 ही आएगा और इसे आपस में यहाँ पे तो कुछ पता नहीं है हमें एक नट, यह हो गया हमारा 62, यहाँ तो हमें पता नहीं है तो यहाँ क्या करेंगे, यह direct यही उतर जाएगा, 6, 5, 0, 0, ठीक है यह हो गया, यह हो गया तो अब क्या करते है इसके बाद इसके बाद करते है यह है कि सब में सबको add कर देते है plus, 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 plus और plus, ठीक है मैंने क्या किया है, यह बड़ा संख्या था, इस बड़े संख्या से इस छोटे संख्या को घटाया, तो 4, 2, 7 आया, ऐसा नहीं कि उपर से नीचे को घटाना है, ठीक है, जो बड़े संख्या बड़े से छोटे को घटाना है, ठीक है हो गया, तो यह आ जाएगा value यह आ गया, अब क्या करना है, सबको add कर देना है तो क्या लिख सकते हैं, इसके बाद हम लोग 65, यह हो गया, प्लस माइनस माइनस, 4, 2, 7 यह माइनस, 3, 5, 5 माइनस, 7, 3, 0 माइनस, 6, 2 और प्लस, 6, 5, 0, 0 हो गया, अब इसे calculate कर देते हैं तो, equal to क्या होगा यह प्लस में है, यह प्लस में दोनों को add कर दिये, क्या हो गया, 6, 5 65 हो गया, अब क्या, सारा है माइनस में ठीक है, सब add हो जाएगा, तो माइनस क्या हो गया 1574 जो हो जाएगा ठीक है, अब इसे घटा देते हैं, घटाने पर आ जा रहा है, 4, 9, 9, 1 ठीक है, तो यह हमारा क्या हो गया, answer उसे 6th month में 6th month में क्या करना पड़ेगा 4,991 रुपे की समान उसे बेचनी पड़ेगी ठीक है, तो यह जो हमारा answer आ जाएगा, तो इसी तरह प्रस्ण को क्या करना है, हमें जिस तरह से हमने type सीखा है उसी तरह से solve करना है, ताकि ज्यादा calculative नहीं हो ठीक है, तो यह हमने कौन सा type में सीखा था यह हमने सीखा था कौन सा type में सीखा था मुझे भी याद नहीं आ रहा है I think आपको याद आ गया होगा, यह काम करना वीडियो को pause करना, नीचे जाके थोड़ा comment करके बताना, यह कौन सा type का था, ठीक है, तो चलो आगे बढ़ते है, नेक्स्ट क्या है नेक्स्ट कोस्टन है, the average of runs of a cricket player of 10 innings was 32 how many runs must he make in the next inning so as to increase his average run by 4, ठीक है क्या वो रहा है, कि एक किर्केटर का 10 पारियों में औससत run 32 है, 10 पारियों में उसने 32 अगले पारियों में, अगले पारियों कहने का मतलब क्या है, 11 पारियों में वो कितना run बनाए, कि उसका आउसत run में 4 run बढ़ जाए, ठीक है, आउसत run में उसका 4 run बढ़ जाए, तो क्या बोरा है सबसे पहला तो बोरा है कि अपने 10 पारियों में ठीक है अपने 10 innings में क्या कर रहा है वो बना रहा है अपना 17 कितना 32 run बना रहा है 32 run बना रहा है ठीक है 32 run बना रहा है तो क्या करेंगे यहां से यह हो जाएगा 10 into 32 that is equal to 3 to 0 ठीक है अब क्या बोला बोरा कि how many run must he makes in the in his next inning next inning कहने के к्या मतलब हो गया अगले पारी में 10 था तो अगला पारी कौन सा होगा 11 होगा तो 11 innings में उसे क्या करना है 11 innings में उसे run बनाना है, जिससे उसका आवसत average में 4 run की बढ़ेतरी हो, मतलब कि 32 था उसका आवसत run, इसमें 4 run बढ़ जाए तो 4 run बढ़ जाए तो कितना हो जाएगा 36 हो जाएगा, 36 हो जाएगा तो 36 हो जाएगा, तो क्या करेंगा यह हो जाएगा 11 into to 36 ठीक है तो 11 Is 18義 हो गया 296 हो जाएगा 296 हो जाएगा अब क्या करना है इन दोनों का गैप निकाल देना है 76 पारी में उसे 76 तो 76 हमारा option C जो है वो right answer हो जाएगा ठीक है आगे देखते हैं आगे क्या है the average age of mother and her six children is 12 years which is reduced by five years if the age of the mother is excluded how old is the mother ठीक है मम्मी का क्या पुछा है आयू पुछा है माता और उनके छे बच्चे का आउसत आयू 12 वर से बोल रहा है अगर मा की आयू हटा दी जाए अगर मा की आयू हटा दी जाए तो आउसत आयू में पांच वर्स की कमी आ जाती है तो मा का आयू क्या था ये पूछ रहा है ठीक है क्या पूला है question में माता और उनके छे बच्चो मतलब की एक माता है माता है और क्या है उनके छे बच्चे तो टोटल केतने हो गए साथ लोग हो गए साथ लोगों का आउसत आयू जो है वो दिया हुआ है 12 वर्स ठीक है साथ लोगों का आउसत आयू दिया हुआ 12 वर्स तो क्या करेंगे ये आ जाएगा हमारा 7 into 12 वर्स एक वत हो गया 84 ठीक है अब क्या बोला अब बोल रहा है कि मा की आयू खटा मतलब अगर मा की आयू हटा दी ज़ाए मतलब मा को तुमा को कंसिडर नहीं करना तो मा को कंसिडर नहीं करेंगे तो कितना अब लोग बच जाएंगे साथ लोग थे टोटल, तो साथ में से हमने मा को हटा दिया, मा को हटा दिया, तो टोटल अब बच गए, छे लोग, छे लोग में क्या हो रहा है, छे लोग है, तो उस किसमें क्या हो रहा है, मा की आयो अगर हटा दी जाये, तो आउसत आयो में 5 वर्स की कमी आ जा रही है, ठीक to कितना हो गया 42 अब क्या करना है फिर हमें इन दोनों का बीच का gap निकाल देना है तो 84 minus 42 equal to क्या आ जा रहा है 42 आ जाएगा तो मा की आयू क्या थी 42 वर्स थी ठीक है तो यह हो गया 42 next देखते है next क्या है a car travels to a place 150 km away at an average speed of 50 km per hour and returns at 30 km per hour his average speed for the whole journey is km ठीक है कह रहा है कि एक आदमी car से 150 km तक 50 km प्रती आवर की औस चाल से जाता है तथा 30 km per hour की औस चाल से वापिस आता है पूरी आत्रा में औस चाल कितनी है ठीक है यह भी हमने देख रखा है कि इसमें क्या करना है क्या हम मैंने बताया था कि जब भी दूरी सेम हो जब भी दूरी सेम हो कितना दूरी वो रहा है इसमें 150 km बोल रहा है क्या है इसी जगा से इसी जगा जा रहा है 150 की दूरी तरी कर रहा है यहां से ए से सपोज ए है ए से बी तक गया उसके बाद क्या वो हो रहा है 50 km per hour औस चाल से जा रहा है ए से बी में जब जा रहा है तो वो क्या है उसका स्पीड क्या है speed है 50 km per hour अब क्या है और क्या भोला 30 km hour के ओसद से वापस आ रहा है मतलब B से अब वापस आ रहा है B से कहां जा रहा है A तक जा रहा है वही distance 185 km है तो क्या हो रहा B से A तक जा रहा है B से A तक जा रहा municipal है Y equal to 30 km per hour की speed से जा रहा तो इसके लिए हमने क्या formula पढ़ा था आउसा चाल निकालने के लिए average speed find करने के लिए हमने क्या पढ़ा हुआ है 2xy divided by x plus y ठीक है तो क्या हो जाएगा 2 into x कितना है 50 into 30 divided by 50 plus 30 ठीक है तो यह क्या हो जाएगा 2 into 50 into 30 that is divided by 80 हो जाएगा अब इसे क्या करते है इसे calculate कर देते है तो यह गया यह गया इससे यह कटा यह हो गया 4 that is equal to 150 by 4 और इसे calculate करें तो यह आजाता है 37.5 km per hour तो option c जो है यहां से हमारा right answer हो जाएगा तो देखा कितनी आसानी से हमने previous year के questions भी solve कर लिया इसी तरह आप भी questions बनाएं जादा से जादा questions बनाएं क्योंकि अब आपने average बहुत ही अच्छा तरह से सीख लिया है ठीक है और जरूर बताना नीचे comment कर गए कि यह average चेप्टर आपको कैसा लगा आसान लगा यह नहीं लगा तो thank you for watching और अच्छा लगे तो please इसे like कर देना अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आप हमारे चैनल में आगे भी बने रहें और ज्यादा से ज्यादा इसे अपने friend में share करें Thank you